तेलरू की प्रमुखता क्या है? कम से कम दस शताप्त पहले वेंगी राजाओने शासन किया अपरांत है. Can you name it tourist attraction of your place? तेलरू. सारे IAS officers corrupt हैं, सी अफवा है. इस पर अपका क्या opinion है? पूरी सिस्टम ही corrupt है, सर तो सारे corrupt है, सर. With all due respect. क्या आप में से कोई officers हैं, जो corrupt नहीं हैं? है थे राज़ाबाद में हुए rapist live encounter पर तुम्हारी क्या राया है? अराज़कता है. कैसे? सब के लिए एक समान रूप से काम करना ही न्याय है, सर. आलसे पंदेरी करना पक्षपात से चंता का न्याय व्यवस्था के उपर का भरोसा तोड़ने का काम ही कर रही है हमारी न्याय व्यवस्था. इस पर राज़नीती ने temporary solution जो ढूंडा था, वो था encounter. अगर वही उन्रे एपिस्प में से कोई मंत्री का बेटा हो, तो क्या उसका encounter होगा, सर? मिस्टर अभिराम, आपके पास के गाउं में, इंटरकास्ट मेरेज करने वाली है कि युवा जोड़ी का गाउं के लोग विरोध कर रहे हैं, और दूसरा गाउं एक लड़की पर ऐसे डटेक कर रहा है, पहले आप कौन से गाउं जाएंगे? जो काउन नस्दीक होगा, उसी गाउं में पहले जाओंगा, सर? वाट्स प्रवाइट अफ दिस क्वेस्टिन, सर? बाइस में पहले कौन साद हो आता है? मुर्गी पहले आई या अंडा पहले आया? कोई भी आंसर दो, वो करेक्ट ही होगा. तो वो पर्सनेलिटी इंटर्व्यू कैसे हुआ, सर? या फिर सिस्टम में इंटर होने से पहले ही, राइट या रॉंग नहीं होता, ये कहकर कॉंप्रमाइस कना सिखा रहा हूँ. मिस्टर अभिराम, आदे चलेंजिंग इंटर्वर्ट आउ इंटर्वर्ट आइस बोड सर? तो फिर इस एटिट्यूट के साथ उस सिस्टम में कैसे फिट हो गए फिट होने के लिए सिस्टम ही कहा है सर राज की अनायक सरकारी नौकर कोट के तीन खोड़े सम्विधान को समानता से खीचते हुए एक दूसरे की खलती को खंडित करते हुए आगे बढ़ेंगे तब ही ये गाड़ी सड़क पर रहेगी सर पर सत्ता की नशे में धुद्ध ये राज की खोड़ा अगर रास्ता भटक कर बाकी के दो खोड़ों को अपनी मर्जे के मताबिक चला रहा है तो सिस्टम कैसे बचेगा सर कई लाखो लोगों को फिल्टर करके मिले हुए वैल्योबल प्रिंट्स को सिस्टम में धक्यला जा रहा है पर उन्हें सचाई के साथ काम करने का मौका कहां मिलता है अगर ये परस्नेलीटी इंटव्यू है तो ये परस्नेलीटी वहाँ कैसे मिस हो रही है सर जिन्हें समाज में रहने का हख नहीं है वो गुंडे दिन तहाडे मासूं बेक असुरों की जान ले रहे हैं तो उन्हें कंट्रोल करने वाली विवस्था ही उने पाल रही है ऐसे कुछ इंसिडेंट्स देखकर ही इस इंटर्व्यू में आया हूं सर उन्हें ये पावर किस ने दी सर इलेक्शन में वोट देने वाला वोटर सूचता है कि वो नेता उसकी जिन्दगी बदलतेगा हमेशा लूटने की कोशिश में ब्यूरोक्राट्स को कंट्रोल करने वाले पॉलिटीशन जंदा के लिए काम ना करके साउकारों के लिए काम करने वाले ब्यूरोक्राट्स इस चान में भसकर हमारी जिंदगी कोई नहीं बदलेगा सोचकर अपना वोट पेज कर जी रहे हैं वो डर चक्रपूरा हो क्या सर इस विवस्त हमें एक और आयास ऑफिसर आएगा तो क्या चाहेगा तो क्या चाहे वो मैं रहूं या चाहे कोई और रहे 75 साल से सरकार है इसी ब्रहमेजी रहे थे सर पर उस सरकार की असलियत क्या है ये कोई नहीं जानता सर मिस्टर अभिराम, इस टेंपरमेंट के साथ आप इस फिल्ड में काम नहीं आओगे, I'm sorry. इस खेल में रूल्स नहीं है, बलकि ये खेल ही नहीं, बस खिलवाड है. ये मेरे भाया की कमपाइल की हुई रिसर्च रिपोर्ट से अंकल, घर खाली करते वक्त मिली थी, मुझे तो ये पक्का एक पॉलिटिकल मुर्डर लगता है. मैं युएस जाते ही डबलो एचो में रिपोर्ट कर दूंगी, आप यहां से ये केस रिओपन करने में हमारी मदद करेंगे क्या अंकल? मामा जी घर पे आ गए, आएस बंद गए क्या? इंटर्व्यू का क्या हुआ? हो ना क्या है? आपके इच्छा के मुताबिकी हुआ है, अंकल. ये इंटर्व्यू में हार गया. आप जाकर वापस वही टिकेट्स बुक कीजिए. इस बार बिजनेस क्लास में बुक करता हूँ. बाई! इस बाहर रहना चाहिए, बलकि बाहर रहना चाहिए ही देश के लिए अच्छा होगा. जिस टीक इजी अभी. होप आप सी यू सून. बाई, अंटी. बाई. बाई, अंकल. बाई, प्रिया. बाई, अंकल. यू सस्टेर विध उस वेन यू चाहिए हैं. बाई. बाई. आउट! चल बैट दे मुझे. एक टपप प्र आउट होजाएगा बोलागा ना? आप पर स्रेट कैच लिया ना? ऐसा तो आप नहीं बोलेते. अरे, यह तो अभी से करॉप्शन किंग मान गया है, यार. चल, बैट दे मुझे. मैंने दूँगा. मैंने चोड़ूँगा. बलाना नहीं. बलाना नहीं. तेलरू की नवासी मिस्टर अभीराम ने आएटी में में मिक्यानिकल एजिनियर की पढ़ाई कर गोल्ड मेडल जी दिया है. पिछले चुनाव में इसी यूवक ने चुनाव की विवस्था पर सवाल खड़ा कर दिया था. और खबरों में बना हुआ था. इतना ही नहीं. इस यूवक ने पहले ही अटप्प में आभीसी क्रैक कर लिया है, जो की काबिले तारीव है. इस यूवक के इंटिव्यू से कैबिनेट सेक्रेटरी के साथ-साथ सारे पानल मेंबर्स इंप्रेस हो गए हैं. अमेरिका की बड़ी-बड़ी कंपनियों से उनके लिए ओफर्ज आ रहे हैं. See, एनी न्यू मेडिसन और वैक्सिन सेंपल टेस्ट में सेक्सेस होने के बाद ही मार्केट में इंटिडूस किरते हैं. पिल्कुल वैसा ध्यान, पब्लिक एड्मिनिस्ट्रेटीव में भी अप्लाई करने पर ही वो एक मैच्योर डेमक्रसी होगा. मैं जब से केबिनेट सेकेर्टरी बना तब से, चाहे जो पार्टी हो, सारे देश में इंपलिमेंट करने से पहले एक ब्रिक लेवल एक्सपेरिमेंट होना चाहिए, ऐसी मेरी इच्छा है. मिस्टर अभी, यू आर्ट एक्सपेरिमेंट. आगे भविश में UPSC कलेक्टर को बनाने के अलावा, उन पर राज्य सरकार के जो भी अधिकार है, उन्हें भी अपने हाथों में लेकर, इसी दिशा में केंदर सरकार ने एक एक्सक्यूटिव अरेंजमेंट बिल का प्रस्ताव लाया है. एक्सपेरिमेंट कर रहा हूं, इसलिए यह मत सूचना कि तुम्हें अनलिमिटेड पावर्स मिलेंगी, किसी भी पॉलिटिशन को तुम्हें ट्रांसफर करने का दिकार नहीं होगा, यह एक ही कंफर्ट तुम्हें मिलेगा. इस प्रोपोजल के लिए पहले परियोग के लिए आई एस टॉपर अभी राम को यूपी एसी बोर्ट परश्रिम गोदावरी जिला कलेक्टर के रूप में नियुक्त किया गया है. इस पच्छिस साल के बैचलर के काम के उपर ही इस बिल का फविश्य निर्फर करता है. तुनिया के जितने भी लोकतंतर देश हैं वो इसी मॉडल पर काम कर रहे हैं. असल में डेमोक्रिसी इसी को कहते हैं. विद अब सपोर्ट अब अब करन्ट सेंट्रल गोवर्मेंट, आर टार्गेट इस तो अचीव दैट. अब माक माइव पर यह एक्सपरिमेंट जरूर फेल हुगा. है गाह तंत लोक को तो नियुके को चमा ताँ को एधर यए को तो किना चर्चर Iya अजी उनितो будете को जा मैशने कटेकर्चा है इं बागि इंक और इंस प्रच्च इंटो गुद मॉर्णिंग सर यह सब कब से चल रहा है जैसे ही ने पता चला सुबे से यह लोग आ गए इंस्पेक्टर में आप से राज नेताओं द्वारा फिजे गए उन गुंडों के बारे में नहीं पूछ रहा हूं इसके बारे में पूछ रहा हूं इन्हें तो दो हफ्ते हो गए सर जब यह बीमार पढ़ते हैं तो हॉस्पिटल ले जाने पर एक के जगा पर दूसरा आके बैठ जाता है डिमांड्स पूरी होने तक चाहिए जितना भी वक्त लगे टेंट नहीं हटाएंगे ऐसा कह रहे हैं तो फिर हमें और बिटिश में क्या फर्क रहे जाएगा है हम यहां है चंता के प्रॉब्लम्स और ने के लिए सेटलमेंट्स करने के लिए नहीं इधर नहीं उधर ध्यान दीजिए नहींग लिए धर के रहे हैं ? वह आप सक्षर है आज तक इस जिले के कलेक्टर का भविश्य एक पॉलिटीशन के हाथ में हुआ करता था लेकिन आज से वो यूपीची बोर्ट के हाथों में हैं मतलब इन डिरेक्टली वो भविश्य मेरे हाथों में हैं इस बात का ध्यान रहे आज से यहीं लीगली पॉब्लिकली और पीसफुली होंगे चुटकी बजाता ही व्यवस्था को बदलने के लिए ये कोई सेनवा नहीं है ना ही मैं भारतियों हूँ और ना ही कोई आपरिचित बुरे होकर जीना चाहने वाले को कोई नहीं बदल सकता सिस्टम के मताबिक सजा देने के अलावा आप मेंसे कई लोग अच्छे ओफिसस बनकर जीना चाहकर भी ना जीने वाले हैं उन्हें वो मौका देना ही मेरा लक्ष है और वही असली बदलाव होगा नया आने वाला हर कोई ऐसा ही कहता है सोचकर मजाग समझने वाले पास के जिले में अभी से ट्रांसफर करवालो वरना तुम्हारा करियर बरबाद हो जाएगा ये मेरी गैरेंटी है सब्सक्राइब मेरे रूम में आई अब तक चौदा महटास चार रीप्स कुल मिलाएब तक चौदा महटास चार रीप्स जिलाकर अठरा अपराद है छे महीने से शूट अचार का ओडर है जेल काट चुका के दी बाहर के लोगों को और उनकी मान मर्यादा को हानी पहुचा रहा है सर उसे देखते ही गोली मार देने का कोर्ट का ओडर है सर वो तो बाहर के लोगों को अच्छी तरह दिखाई दीता है कहीं आपको कोई सेलेक्टिव विजन नाम की बीमारी है सर जिस दिन से आप आए हो उस दिन से मेरी परिमिशन के बिना मेरे स्टाफ को बुला कर उन्ही के सामने साफ साफ मेरी बेज़त ही कर रहे हो यानि अब ये लुका छुपी किसलिए अच्छे से बात करते हैं नाम गुना को टच किया तो विशाखावानी से वार डिकलेर करने जैसा ही है ये गुना के साथ-साथ उसे मारने वाला भी समाधी में चला जाएगा ये बात गाउवाले सब जानते हैं इस ट्रांसफर से हमें कौन बचाएगा सर इस ड्यूटी के साथ-साथ घर में बीवी बच्चों को संभालने की ड्यूटी भी है हमारी सर एसपी सर आप अज़ेंटली आजी से बात करके दूसरे जिले में ट्रांसफर करवा लीजिए घर की ड्यूटी संभालिए अब जाहिए अब जाहिए सर गुना कहां रहता है मैं जानता हूं सर अगर आपका सपोर्ट मिले तो मैं हिम्मत कर सकता हूं सर कि गुना को शूट करने वाल मारा जाएगा ना चलो वो मौत कैसी होती है मैं भी देखता हूं हुआ हुआ है हुआ है हुआ है कि अ हुआ है कि झाल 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 सुधाकर उस टेपार्टमेंट वाले ने भाई तुम्हें मारने के लिए दो कुत्ते निकले है ऐसा बताया अब तक निकले सारे कुत्तों का क्या हाल हुआ यह बताया नहीं क्या तुझे पूछा तो उसने क्या जवाब दिया हम क्या बताये भाई तुम करके दिखाओ ना हाँ हाहाँ हाँ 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 दू आदमी और दू बंदूख अच्छी कर दो क्या हाँ हाँ यह अ व यॉ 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 जो, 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 जो. जो, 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 जो. जो, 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 जो. जो, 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 जो. जो, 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 मुझे छो, जो, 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 जो. आप क्या जोड़ता हूँ, सर, सर, एक बात बिल्कुल सही कही तुने, नहीं सर, जान बहुत नाजुक चीज है, उफ करते ही बुझ चाती है, चाहे वो तेरी हो, या मेरी हो, शया सबसाइब Tuske Laval, चाहे दो करते है, मैं एंदरी अरे चाहे जोड़ता है, एंदरी उसरे reasonable शोड़ते जोड़ता है, चलोड़ता है, यह यह प् enfim, जोड़ता मैंने तेरी रहे हो, चैकल कई पस हट शयोड़ता है, जो था तरह उसाओ पैसठ्गा, सर माईरा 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 इनके साथ तो बच्चे भी होंगे जाकर देखो ये सर माईरा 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 कि डॉक्टर कि डॉक्टर कि निर्बंद से मिली लड़की एक एनार आई है पता चला कि आज सुबद तीन बजे एंकाउंटर आपरेशन पूरा हुआ है ऐसा पुलिस पता रही है आगे के जांकरी के लिए के बाद अमेरिका वापस लोट रही थी अगर फिर रहे गुना को खोश लिया है और वो अठारा केसिस में मुख्या आरोपी है जिला कलेक्टर मिस्टर अभिराम के आते ही उन्होंने खतरना गुंडे गुना को खोश लिए उसको मिल्टिपल फ्रैक्शर है और इसके सीर में लगबग 40 टांके लगेंगे बट शे पर उसको बार बार टॉर्चर करके रेप किया गया है अग्वा, हूँखा ने, सर्फ ये विर्गेंगे बच्चों के बारे में पता चलाँ माड़धा, सर्फ क्यों मार दिया और बॉडिस को कहां भेखा गुना के अलावा कोई नहीं चांदता है सर नाली के केड़े है सर अभी मार देता हूँ एंड काउंटर बता देंगे सर भूलना मत आज हमारे घुस्से में न्याए है मार देंगे करल उसस्पी जैसा कोई किसी और केस में असली आरोपी को छुड़वाने के लिए इसी तरह एंकाउंटर के नाम से मासूमों को मार डालेगा रोक पाओगे क्या रोक पाओगे क्या तुम अन्याए होने वाले हर बार कानून को अपने हाथों में लेकर चंता पुलीस मीडिया अन्याए व्यवस्था को कंट्रोल करते हैं तो इसे व्यवस्था नहीं कहते कोर्ट और्डर से गुना जैसे आरोपी को मारने के लिए बिना कोर्ट में पेश की आरोपी को मारने में जो फर्क है वही व्यवस्था है सारे गुनहाकारों को कोट में प्रेसेंट करो लोग भूलने से पहले ही इन्हें सजा दिल्वा दो अगर और कुछ करोगे तो उनमें और हम में क्या फर्क रहेगा सी एंग साब का कौनोई आ रहा है रास्ता क्लियर नमस्ते में नमस्ते सर नमस्ते अब कैसी हाल जान को खत्रा नहीं है फिलाल वो अनकॉंशियस है केस कौन हंडल कर रहा है डॉक्टर डारेक्टली कॉलेक्टर साहब हंडल कर रहे है आप लोगों का काम है आप ही कीशी है ओके सर गॉपाल यस सर तुम यहीं रुको और सब कुछ संभालो ओके मैडम प्रोब्लम सॉल्व करने के लिए कहात और इसने कले में बान दी नालायक कहीं का पहले तो इस हास्से से जूज रही विक्टिम जल्दी से ठीक हो जाए यही प्रार्थना है इस इंसिडेंट में पकड़े गए सारे गुनेगारों को कड़ी से कड़ी सजा मिले नियाए व्यवस्था को यही विंति करती हूं गुणा को हमारी पार्टी ने पाल पोस्ट कर रखा है विरोधी पार्टी तो यही प्रचार करती है वो छे महिने में जो काम नहीं कर पाए वो हमने छे हफ्तों के अंदर-अंदर ही करके दिखा दिया इस हिसाब से गुणा को किसने पाल पोस्ट कर रखा था यह आप ही पॉइंट है बस राश्ट्रो के सारे माफिया का अंत करना ही हमारी पार्टी का लक्ष है और वो इस एंकाउंटर से शुरू हो गया है सारे राश्ट्रो में इस तरह के काम करके हम राश्ट्रो में शांती फैलाना चाहते हैं माडम उस लड़की की हालत इस वक्त बहुत ही खराब है हम बस यह प्रार्ट ना कर सकते हैं कि वह होश में आज है और कुछ नहीं पॉलिटिकल लीडर्स हमारे डिपार्टमेंट को फ्रीडम देंगे तो रिजल्ट्स कैसे होंगे यह आप सभी ने देखा है हम चाहते हैं कि आगे भी यह सपोर्ट ऐसा ही चलता रहा है इस एंकाउंटर के मामले में सर तुम दिख लो सर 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 जस्ट अ मिनिट सर सीम जी ने अथारिटी है सर यह कौन है दुनिया में कहीं पर भी यूएस सिटीजन्स पर क्राइम होता है तुम आहां के कॉंसुलेट असिस्टेंट की हेल्प करना उनकी ड्यूटी है और उनका साथ देना हमारी ड्यूटी है अनी कंसर्न्स अब नॉट अट आल सर नो प्रब्लम सर नो इस दिस अमेरिसंट गोइंग देर यस मैम किने चेक्ट इस इस रॉंग डोसिज प्रिस्क्रिप्शन किस ने दिया था चीफ डॉक्टर ने दिया है बट्स अपनिंग यह पेशंट को मारने का ट्रेट्में चल रहा है यहां मांड यू लेंगवे सर यह लो कौन है कॉंस्ट आपको नहीं पता क्या इसे लिखने वाले आप ही हो ना सर वो कोई गलती से हो गया सर शिश्टर निकल दो निकल दो उसे प्लीज गेट निवसलाइं कि इंसानों की जान जाए ऐसी गलती को गलती नहीं कहते हैं कि बाहर चलिए कि आग आग कि अब सर यहां क्या चल रहा है मैं अच्छी तरह समझ चुका हूं आप जाकर दूसरे पेशेंट्स को संभालिए कौन हो तुम यहां क्या कर रहे हो विशाखावाणी जी का पीए हो सर लड़की के प्रोग्रेस का ध्यान रखने के लिए का है संवे प्रोग्रेस येवाधाद त लगल से टुद से तो लगिखव लगार समय से लगिफव लोग लोग लो स को, रग। लो लोग को, लो फासे थादिया लो बदूआ untच birthday प्रेस क्वार्श का एथ जाँ है, जाँ है उसित डिल पर नियुक्सा यह सैच गीडना रे विडना यह बैस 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 आंका पहला यह आद़ फोली नहीं मिला चाहति अपली नहीं कर पुलीच कर टो गाट अपलीच चाहति नहीं क्पपलीच नहीं नहीं तर्फ और्फ श्राइब प्राइब फोटे तर्फ में नो श्री यह जा सुर्व यॉथ मैरा, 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 मैरा,리 us, sir please understand you can go you can go and sir please understand.. she's calling Let me go in what the hell is that hello madam ह Ngند व अननर गया IV उन लोगों ने जिस थर अवरन को मारा था, वैसे मुझे भी मारना चाहते थे मैं लड़की हूँ ना, इससे लिए इस तरह मारने की कोशिश की, मुझे कंट्रोल करने के लिए, मेरी आँखों के सामने, बच्चों को, इस वक्की ब्रेकिंग न्यूज, मम्ना हॉस्पितल में जो रेप विक्टिम है, माईरा हांसन, उन्हें अभी-अभी होश आ गया है, ऐसा डॉक्टरों का कहना है, लोग माईरा हांसन की तबियत के बारे में अपडेट जानने के लिए बेसबरी से इंतजार कर रहे हैं, माईरा, मुझे बसे एक बात बता, तुम उन डॉक्यूमेंट्स के साथ अगरी बार किस से मिली थी? मैं यूएस चाहते ही डबलू एचो में रिपोर्ट कर दूँगी, आप यहां से ये केस रियोपन करने में हमारी मदद करेंगे क्या अंकल? सर इसे रेप कहा जा रहा है, आखिर ये रेप हुआ कैसे, कितने लोगों ने में रेप किया है, क्या इसे गैंग रेप कह सते हैं? सब प्लीज सहिए कि इस बारे में आपका क्या कहना है, चाहिए रेप है? हाँ, ये देश का सबसे भायानक रेप है, ये सिर्फ एक लड़की पर हुआ रेप नहीं है, हमारे पच्छतर साद के लोग तंदर पर रोज हो रहा रेप है, प्रक्रिति, पर्यावरन, प्राणों पर हो रहा रेप है ये, इस रेप में विक्टिम एक नहीं है, बल्कि माइक्स कैमरास पख़ड कर खड़े रहने वाले आप लोग, ये सब देख कर सुनकर भी कुछ ना करने वाले लोग, इस रेप में सजा पाने वाले गुनहेगार चार नहीं है, बल्कि एक सामराज चाहिए, इस इस माइ वाइफ राधिगा, छे महीनों से बिना के और होने वाले एक नसों की बीमारी की शिकार हुई है, आज इसकी दढकने रुक गई है, मेरे लिए, मेरे बच्चों की लिए, धड़कने वाला दिल, मैं आश्रम मेडिकल कॉलिज में नियूरोलोची दॉक्टर और प्रोफेसर का काम करता हूँ, कॉलिज में पढ़ाही के दौरान ही, मैंने और आधिका ने शादी करनी, मैंने जब से प्रैक्टिस शुरू की है, मैंने किसी को ना समझाने वाले नसों की बीमारी से बाधित होने वाले केसेस फेस की हैं, महीने दर महीने उन पेशिंट्स का काउंट बढ़ता ही चला गया, हमारे जेले में अब तक 3,000 केसेस रजिस्टर हो चुके हैं, मेरी वाइफ भी इस बीमारे से सिख हुई, तभी उसके बारे में एक क्लू मिला, इस बीमारे से बाधित सारे पेशिंट्स में एक कॉमन हैबिट होती है, हर रोज फिष खाने की, वो फिष तेलरू में बढ़कर मच्से गंदा फिशरीज के जरीए डिस्ट्रिब्यूट होती है, तेलरू में 80 टक का फिष टैंक्स मच्से गंदा फिशरीज के लीज में है, मीट्शॉप्स में बचे हुए वेस्ट को मरे हुए जानवरों के एक केमिकल में पिग्ला कर मचलियों को आहर के रूप में देते हैं मचलिया जलती से पढ़कर ज्यादा मुनाफ़ा कमाने के लिए वह ऐसा करते हैं तीस साल से इस नदी में मचलियों के इसी तरह से पाला जा रहा है, इसके करण सारा तेलरो, सीला इस नाम के बैक्टिरिया से मर जुका है, ये बैक्टिरिया नदी के हर मचलि के अंदर है, काफी हद तक हमारे खाने से पहले ही वो बैक्टिरिया मर जाता है, पर कुछ रेयर के कर द्यान नहीं दिया पंचियों को जीवन ना देने वाली नदी इंसानों को जीवन कैसे दे पाईगी आसपास के लाखों एक रखेद बरबाद होने का कारण और किसानों के आत्मात्याओं का कारण भी यह पुल्यूशन ही है सिर्फ नाम के लिए यह चेनली का पानी है पर यह पानी पीने के यह उप्योग करने के लाहिक नहीं है यह कंदगी पास-पास के लाखों जिन्दगी उनको इंफ्लूश कर रही है और इसे निकलेक्ट करके बैठना एक जिन्दार लाश के जैसा है कि अटरा साल की उम्र में यूए सिटिजन्शिप छोड़कर इंडिया में पढ़कर यहीं पर सेट्ल हुआ है इन रिपोर्ट से एक्शन लेने के लिए भारतियता आपने मूँ पर लपेट कर भारत देश को अपने कंदों पर ढो रहे है अपने ओफिशल से मिला यह असली इंडियन वरुन हैंसन हमारे डीसी से मिलने के बाद वो कहीं दिखाई नहीं दिया उसी डीसी से मिलने के बाद इनकी बहन फिलाल हॉस्पिटल में इलाज पा रही मायरा हैंसन वो भी फिर दिखाई नहीं थी सर मैंने अपनी ड्यूटी की थी ओफिसर्स को इंफार्म किया था आप पोस्में मिस्टर नश्रत आप पोस्में जिम्मेदार टीसी होने के ना थे एक मरंड कांड में आपका रिस्पॉंस इतना ही है सर वो रिपोर्ट बेसलेस है रिसर्च गलत है हमारे पबलिक हेल्थ आफिसर ने काउंटर रिपोर्ट गी थी सर सर वैसे रिपोर्ट बनाने के लिए कहने वाले भी डी सी साव हैं ऐसा करने के लिए मुझे भी ओपर से ओडर आये था सर ऐस अवर नौ यू बोथ आ सुस्पंद एंडर अव्टिकेशन सर, सर, सर,सर, बीजिस, सर, यह पहाई शता अखर गाहिं, सर. मां जो माम जाना, बीजिंगा जाना, बीजिस, जो करेंदो करना... उस नफशे है सर? में खोंता गोटीं कारें. कि दुनिया में कि दुनिया में कि दुनिया में बापो और हलदान कर एक बापो ने मेरे पिटाजी को गिफ्ट किया था दूसरा मेरे पिटाजी ने मुझे गिफ्ट किया इससे ज्यादा मेरी इनके लिए और कोई वैल्यू नहीं है प्लीज बूली, जनम देने वाली माह की तरह होगर, आप किसी की जान कैसे ले सकती हैं? प्राण आपने निकाले हैं उन्हें वापस लोटाई है यही मांगने आया हूं क्या कहां लेकिन जो प्राण निकल चुके वो लोटते नहीं अपनी मुठ्थी से मुक्त कर दोगी तो तेलूरू में प्राण वापस आजाएंगे यही प्रकृती की शक्ती है पर तेलूरू के सहारे धाई लाग वोटर्स जीते आ रहे हैं फिर उनके प्राण का क्या होगा उनकी जिन्दगी के बारे में सोच कर ही यह प्रोपोजल लाया अपोजिशन जब आवर में था तब तो ऐसा नहीं हुआ अब हो जाएगा ऐसा लगता है तुम्हें तो फिर एक्जेकेटिव होने के नाते खुद से ही एक्शन लेने के अलावा और कोई रास्ता नहीं है माडम एस पर कॉंस्टिट्यूशन कानुनी सभा आदेश के मताबिक ही उद्योगियों को काम करना चाहिए लगता है ये बात भूल गए हो तो एस पर कॉंस्टिट्यूशन कानुनी सभा आदेश मारण हम का कारण बनता है तो उद्योगियों को फॉलो करने के जुरूरत नहीं है फॉलो करेंगे तो आप जैसे लोग हिटलर बन जाते हैं हिटलर हो या गांधी सब जन्ता की ताकत से ही लीडर बने है और जन्ता मेरे साथ है जिन्दगी और मौत का फर्क बता चलने के बाद जन्ता जिन्दगी को चुने की मैडम आपको नहीं चला तुम्हें एक कहानी सुनाती हूँ राष्ट्र में पहली बार कॉप सूसाइटी का निर्मान करने वाले एक फ्रीडम फाइटर की कहानी असली लोग तंद्रा लोकल गवर्नस में ऐसा लोगों को भाशन दिया करता था लोगों की जिन्दगी सवाने के लिए कम्यूनिस्ट जंडा लेकर सड़क पर निकल पड़ा सब को सुनने के बाद इलेक्शन से पहले ओपोनन्स ने डाली हुई खास खाकर आने वाले पाच इलेक्शन्स में उसे डिपॉसिट भी ना मिले इस तरह हरा दिया उन्हीं लोगों ने एमेजंसी का सामना करते हुए पुलिस की गोली बारी में अपने दामात को खो दिया तेरा मही ने जील में सड़कर लावारिसों की तरह मौत को गले लगाया उस इंसान का नाम है हनुमंत्रा उनकी बेटी का नाम है विश्या खावानी पिता के लाश को चिता देते वक्त कर भी नी थी उस दिन उसने चिता को आग लगाई अपने पिता के लाश को नहीं बलकि पिता के अंदर समाई सच्चाई को आग लगाई और उनकी लाचारी को उस आग को अपने सीने में रखकर अपनी पिता को हराने वाले तंत्र को अपनी मुठ्धी में रखकर जीते हुए जी रही हूँ आज मतलब जंता को उल्लू बना कर जीना ही आपका तंत्र है एक काटोनिस्ट के बनाय हुए घटिया काटोन को प्रिंट करने से मना करने वाले एक तमिलियन पर घुसे से बॉम्बे से साउथ इंडियन्स को मार कर भगा कर प्रजानायक बना और उसके कुछ साल बात तक नौर्थ इंडियन्स को अपने राज्ये से भगा कर राज की अशक्ति बन चुका था वो फैसिस्ट फैमिली आज उस राज्ये की रोलिंग पार्टी है जाती के नाम पर हमारे देश को अलग-अलग करने वाला हर एक गधा एक नायक है सबसीडी के जरिये सबको आलसी बनाने वाली हर पार्टी एक रोलिंग पार्टी है जहां अज्यानी कठा होता है वहीं धोखा पैदा होता है कलेक्टर मौत क्या है और जिन्दगी क्या है तुम समझाओगे तब भी वो नहीं समझेंगे तुम्हारी आखे गंदी नदी को देख सकती हैं और मेरी आखे पूरे मेले समंदर को देख रही है डार्विन के कहने के मताबिक बंदर ही आगे चलकर इंसान बना है किसी भी लोग तंत्र में at any given point of time असी प्रतिश्यत वोटर अभी भी बंदर है इस होश्यार माइनॉरिटी के पास उस विवकुफ बंदर के पास एक ही पावर है वोट और ऐसी विवस्था से क्या मिलेगा और आचकता क्या लावा उन में से जो भी उस बंदर को चाला किसे सिखाएगा वही उस पिरमिट पर होगा और इसी ले चाहे कोई भी डेमोक्रिसी फंक्शन हो तुमारा जो इश्वे उस पर मेरा एक्विशन सिंपल है नदी के कारण बादित हुए लोग केवल एक लाग है अला पाने वाले वोटर्स की संख्या धाई लाग है यही मेरा हिसाब है और इस प्यॉर ले डेमोक्राटिक इस होल थेरी में आप एक छोटा सा लॉजिक मिस कर गी मैडम इंसान यहां से यहां तक चेंज तो हुआ है करेक्ट है पर इस चेंज को चलाने वाली एक शक्ती है कॉंचेंस मनस साक्षी आज आज आपके सामने खड़े होकर सवाल पूछने वाला मनस साक्षी इस वर्जन से नेक्स्ट वर्जन के इंसान में बदलने के लिए आपको एक हफ़ते की महुलत देता हूं अगर तब तक आपके मन में बदलाव आया तो उस रास्ते पर हम एक साथ चलेंगे वरना इसी पहाड से नीचे गिरकर चरित्रहीन हो जाएंगे आप बिलकुल हिटलर की तरह एंड बाइद वे मेरी फिलोसोफी आपके पड़ी हुई डाविन नीचे नहीं सिखाई हुई है पर आपको उन परिणामों के खबर नहीं है और मैं उन परिणामों को देख रहा हूं थैंक्स पॉर यो टाइम करन है आपको की तरह आपको से मोजें चली मुजया झाल आपको झाल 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 अलग अलग करके प्रांथिय पार्टी को मिटाने के लिए केंद्र सरकार चाल चल रही है उसका एक भाग ये नया कलेक्टर है जो तुम्हारी बली चड़ा रहा है इस कैम में मुझे फसानी की कोशिश में वो तुम्हारी पेट पर लात मार रहा है इस पल से मत्या गंदा फिशरी इस मेरा नहीं है तुम्हारा है इस कंपनी में हर एक पत्यकार एक स्कार का हिस्सेदार है विशाखावानी जिन्दाबार विशाखावानी जिन्दाबार आप गुस्से से रास्ता रोको के ये जानते हुए भी आया हूँ क्योंकि इस नदी पर आप सभी का हक है पर अभी भी क्या वो नदी आपकी ही है चालीस साल पहले आसानी से या मचलियां पकड़ रहे थे तब तक वो नदी आपकी थी पर जब जीवन देने वाली इस नदी को लीस पर छोड़ दिया गया उसी दिन ये आपके हाथों से निकल गई या फिर मुझे बताईए आपने इससे क्या पा लिया एक के काम पर चार खादे हुए अपनी बढ़ोत्री में आप ही अर्चन बन रहे हो अपना आलसी पन यहां लेटा कर रखे अपने बचों को भी विरासत में दे रहे हो इस बांद को टूटने से नुकसान आपका नहीं होगा आपको इस चक्र में भसा कर आपसे दस गुना ज्यादा कमाने वाले इस सोसाइटी के प्रेसिडेंट्स आपसे हजारों गुना ज्यादा कमाते हुए आपके भविश्य पर सिंघासन डाल कर बैठी हुई वो न्यूगता है आपका डर, अज्यान, मासूमियत, विश्वास ही उसके सिंघासन के चार पैर है उस सिंघासन को बचाने के लिए, अपने गुनाहों को छिपाने के लिए आज आप सभी को उस कमपनी में भागीदार बनाया गया है और उसका लाव कभी भी आपको नहीं मिलेगा, यही सच है इस नदी में क्या हो रहा है आप जानते हो वो गलत है यह भी जानते हो पर उस जाल से निकल कर पहार देखने के लिए डरते हो किस लिए डरते हो? आखिर किस लिए डरते हो? आलस के लिए? या न्याय के लिए? सौ साल पहले वेंगी राज समराचे को बचाने के लिए बोरी सासे आये वीर हैं तुम्हारे दादा और परदादा तुम्हारी तरह हर बात और बदलाव के लिए वो तो नहीं डर गए थे न एक बार डर नाम के इस बांद को तोड़ कर देखी तो सिंगहासन के पैर टूटेंगे इस माँ की हदकडिया खुल जाएंगी धेलूरू में एक बार फिर जाना आएगी तुम्हारे साथ साथ उन किसानों को भी जिन्दगी मिलेगी आसानी से मचलियां पकड़ने की शक्ति आप सब में हैं कुल वृत्ति के आगे आपके बच्चे भी अपनी शक्ति के मताबिक आगे बढ़ेंगे मैं यहां आया इस नदी के लिए ही नहीं बलकि आपके भविष्य और आपके पच्चों के भविष्य को भी बचाने आया हूँ तो अब रोकोगे या रास्ता दोगे मर्जी आपकी है और आपकी इजाजत के बिना यहां से एक कदम भी आगे नहीं बढ़ाओंगा और एक बांध भी नहीं तोड़ूंगा कर दोड़ूंगा कर दोड़ूंगा कर दोड़ूंगा कर दोड़ूंगा तुमने कितना लिया इनसे ये नदी हमसे चीन का तुम उन लोगों को देना चाहते हो क्या अबे खुंचों और कितने साल तुमारी चलेगी हां कॉदेख लिए जलो रहे मार दे ने पूड़ए जैंग चुछ थीच अपरकर यहते हमते सिए हिर अभूषर यह हमोज़ मर देपयो घुछ नैस्ट में टूड आपके यह करत आपके करें इसरी तो कर दो दो जो प्रॉख को पॉर डड़ा है च्रॉद अई कि टीग वगाइड़ है दूख अई यह कड़ा है हॉप अई हॉप क Islam वुन में ज anál कि अर्णित! कि अर्णित! ठे जसे पिर कि अर्णित आम कि अर्णित! कि दो हाइ जस म सा पिर Mia कि भुप तूफ़ें, वेख Zur, वेट लोग आर लोर कोख़ने बुटा नहिंपिसे कदल में, रुप भी उपटे लुप बचालिए एंग, सबुप्प पोजिश्सइट-घिप तो आफ चार्च! झाल झाल! गोई लुटेज रखे! तब पर भाया! अन्होंवे! अन्होंवे! बोल रखेया! जए! कि अखिया। झाल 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 क्या हुआ इस दुरखटना में कुल 15 लोग मारे गए हैं और 22 लोग घायल हुए हैं शांती कायम रखने के लिए तेलरू के ग्राम में और आसपास की जगहों पर 144 सेक्शन लागू कर दिया गया है। केंदे सरकार के लिए एक बड़ा सवाल खड़ा कर रही है। ऐसा कहकर कलेक्टर अभिराम का कई राज़किये पार्टीज के नेताओं ने विरोध किया है। मैंने पहले ही कहा था कि कलेक्टर अभिराम फेल हो जाएगा। केंदे सरकार ने इस संघटना में तुरंद फैसला लेने के लिए सुप्रीम कोर के अंतरगत एक ट्रिबिनल का आयोजन किया है। तलरू स्काम को कवर अप करने में कलेक्टर अभिराम के पिता का होना भी ये क्विशेश बात है। तुम्हें जिस परिणाम की खोज है वो तुम्हें जंदा में कभी नहीं मिलेगा। इस देश में कोई भी आरोग के पढ़ाई, व्यवसाय, परियावरण, इकोनॉमिक के बारे में नहीं सूच रहा है। उनकी सोच सिर्फ जाती मतभेद उस वक्त की जरूरत को पूरी होने तक सिमित है। उनका बदलने का इरादा नहीं है, और बदलाब लाने का हमारा को इरादा नहीं है। तुम्हें गुणा कमारा पर मेरी कोई प्रदिक्रिया नहीं दी जानते हूच यहूं। क्योंकि उस बांद पर हजारों गुणा मौजूद हैं। फर्स्ट फेलियर है ना। बहुत दर्द देता है। दीरे दीरे आदत बढ़ जाएगी। हर फेलियर हमें असलियत के और खरीब ले आता है। और विवस्था में मिला देता है। हेलो दीदी। अभी पापा अभी तक घर नहीं लोटे। बहुत डर लग रहा है। पापा किसानों के साथ गये हैं अभी तक नहीं लोटे। तुम घबराओ मत मैं देखता हूं। अभी वाट्स हैपलिंग। माइरा डोर लॉक कर लो किसी को भी आने मत देना। अभी। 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 गाव, हैचा थैल दौल रषा में पार। रहने दो रिश्वत लेकर गलत नहीं करूंगा और अच्छा करने के लिए रिश्वत नहीं लोगा स्टे ओर्डर किसी भी वक्त आ सकता है लेट स्पीड अप देख लो सारे एक्स्प्लोसिफ सही जंग से लगे हैं कि नहीं आज पास की बिल्डिंग्स को नुकसान न पहुच है ओके जीरो टॉलरेंस कोनो प्राब्लेम हाबेना शाहिब आम इस अब देखें ने वो ओके पापा हाँ क्या पूरी बिल्डिंग एक साथ गिर जाएगी वर्ल्ट्रेट सेंटर की तरह हाँ बटा ऐसे एक साथ कैसे गिर जाएगी क्योंकि डाइनमाइट्स एक साथ उड़ाएंगे कितने डाइनमाइट्स लगाये हैं यह क्या मजाग चल रहा है हमने आपको नोटिस भेजा था लेकिन बिल्डिंग बनती रही हमें इसे गिराना होगा साथ अरे छोड़ना तु किस से बात कर रहा है तुझे पता है राहूल सेंगुपता के साथ मैं चीफ मिनिस्टर का भती जा हूँ और इस शेहर का सबसे प्रॉब्लेम क्या है क्या चाहिए अजस्ट वोर्ण दे बिल्डिंग तु कम डाउन सा क्या बात कर रहा है पूरा बिल्डिंग इरा देगा पर यह बिल्डिंग पार्क पर इलीगली बनाई गई है सुन तुझे बिल्डिंग में दस फ्लट दे दूँगा छोड़ दे इसे रिश्वत लेकर घलत नहीं करूंगा अच्छा करने के लिए रिश्वत नहीं लेता है यू हापी खुश हो ना रेडी सर अग्या है अग्या है ओन काउंट थ्री नहीं इवैक्वेट हो गया ना वान ऐसा मत करना तेन कितने के बाद थ्री ट्रिगर दोर कि को क्या हुआ? ट्रांसफर ओर्डर है क्या? इससे ज्यादा क्या हो सकता है? Guru, ज़रा उसे देखो! वो चाहिए क्या तुमे? हाँ, बिलकुल! वो तुमे मिल जाएगी! अबको तो चाहिए! वमें किस टाइब के चाहिए बोलो? यह बाजु वाली चलेगी? नहीं! आपने देखा नहीं, पापा? एए, खेल का मतलब बिना देखे कि यह गलतियों को सुधारना है. इस टीचिस करेक्टर. जीतना है तो एदबार ओखेल. कमॉन! आपने बाटना ही दिया ही चाहिए! दूसरी कमपार्टन में शिफ्ट होते है नाची. एक्स्क्यूज में. ती में बात करेंगे और दरवाजी के पास जाके पीएगी? जाओंगा! जरूर जाओंगा! मस मुझे थोड़ा सा दूज मिल जाएगा पीने को! जरूर लुचे हैde! नुचे 己्चे! रुचे! महात बने ब tablets लिवाएगा! मुचे! जरूर बेन जरूर बाटना प्षचे! जरूर दूरो! वेंगे, एकाँ! प्लाव ठाँ, एकाँ! वोजे वोजेखे, वोजेखे कुछ खुपता ने तुम्हार लेक गफ्ट बेजाए एक शिस्टेम के साथ खिलवाद मेहीं चलेगा वो तुम्हें मारना नहीं चाता वो वस तुम्हें तोड़ना चाता है अब तुम तूट चुके हो और हमेशा के लिए ऐसे ही रहोगे प्रॉप अपने ट्रेन में अपनी बेटी और पत्नी को खो दिया उसी ट्रेन में मैंने अपनी पहन और मां के साथ साथ अपने पापा को भी खो दिया मेरे पापा मुझे वापस मिल जाएंगे ये छोटी सी आस लेकर इस गेम में आया था मिस्टर दश्रत मैं आपको आप से मिलाने आया था मैं हार क्या आपका इस तरह आपमान करना मेरा इरादा नहीं था मिस्टर दश्रत हैं आप जर्ट अपक्या इसाया था स्टिन को अरूरो सोच रही हो कि एक गुण्डे ने मेरी पत्नी और बेटी को मार दिया तो मैं हार गया वो राक्षास तो पूरी दुनिया में है पर उन्हें विवस्था सजा देगी या फिर पालेगी सवाल ये है मैं वहाँ ट्रेन में नहीं हा रहा था मेरी असली हार तब हुई जब उन दरिंदों को साथ लोगों के सामने दो मासूमों को मारने की सजा सिर्फ दो महीने हुई कोर्ट रूम में फैसला सुनाते वक्त राहुल सेन गुपता अपनी मुझों पर ताओ देते हुए हसते हुए मुझे देख रहा था उस दिन सच्चाही को तिल-तिल मरते हुए देख कर जी रहा हूँ आज जो हुआ वो इस लाश का अंतिम संसकार है बेटा मैं जानता था कि तू अपनी जिगे पर बिलकुल सही है तुझ से कोई भी गलती नहीं हुई पर तू इस रास्ते पर चलेगा तो मेरे जैसे ही टूट जाएगा यही सोच कर तुझे रोकना चाहा था लेकिन बेटा मैं तेरी आखों में बेगोसी नहीं देख सकता मैंने बचपन से ही तुझे हमेशा मजबून बनाया है बेटा शिद्ध से भागने वाला कायर कहलाता है और मरते दम तक लड़ने वाला वीर होता है मेरा बेटा हारा नहीं है और उसे हारना भी नहीं चाहिए तेरी जीट के लिए ये लाश कैसे कावाएगी ये बता बेटा पापा वापस मुझे राह दिखाने वाले मार्क दर्शक बनो के तेरा साल पहले वेस्ट बेंगॉल बोर्ड से बाहर निकल कर एपी पी एसी एक्जाम दिया था एलरू में पबलिक हेल्थ आफिसर की पोस्ट मिली पहले इंस्पेक्शन में पता चला कि पीने के पानी में सील आइस नाम के खतरनाक बैक्टीरिया मौजूद है जब एक्शन लेने के लिए रिस्पांसिबल आफिसर से कंसर्ड किया गया तो उस वक्त के कलेक्टर लेट मिस्टर रास सिंग को मैंने रिपोर्ट दरज की थी उस हजारो करोड रुपे के बिजनस की मालिक थी मिनिस्टर विशाखावानी मेरे प्रोपोजल को ये कहकर रिजेक्ट कर दिया गया कि ये धाय लाग वोटर्स की जिंदिगी का सवाल है मुझे धमकी मिली कि इंस्पेक्शन रिपोर्ट को फेक बनाओ वरना तुमारा ट्रांसफर कर दिया जाएगा मैंने सुचा अगर मैंने ये काम नहीं किया तो भी वो लोग ये काम करवा लेंगे फिर मैंने रिपोर्ट बदर दिया तुरम थी मुझे डिस्टिक्ट डेवलपमेंट ओफेसर के लिए प्रमोट कर दिया गया योरॉनर आज से ठीक चार साल पहले जब किसान बांच से खेतों की बरबादी की समस्या को लेकर मेरे पास आये थे तो मैं जरूरी एक्शन के लिए मत से पालन मंतरी शेरीमती विशाखावानी से सीधे मिलकर एक और रिपोर्ट सम्मीट की थी इस पर मंतरी महोदिया ने मुझे चेतावनी दी थी कि थेलरू को हाथ लगाने से खून की नदिया बहेंगी और मुझे फेक रिपोर्ट बनाने का आदेश दिया जब वरून हैंसन की रिपोर्ट आई तो मैं प्रिविएस कलेक्टर विजे कुमार से मिला और उनसे इस मामले में एक्शन लेने के लिए रिक्वेस्ट किया पर उन्होंने मुझसे कहा कि आने वाले एलेक्शन में मैडम विशाखावानी की पार्टी क्लियर मेजारिटी से आ रही है। उनकी मर्जी के खिलाफ जाने से अंजाम बुरा हो सकता है। जब फेक रिपोर्ट का आदेश उनसे भी मुझे मिला तो मैंने मजबूर हो कर उसे बनाया और सम्मिट कर दिया। विटनिस इस एक्सक्यूज़्ड पबलिक हैल्थ ऑफिसर मिस्टर रंगनाथ। अगर मैं यह नहीं करता तो मेरी जगह पर किसी और से यह काम करवा लेंगे सोचकर मैंने ही कर दिया। नाव फॉरेस्ट ओफिसर मिस्टर जनाप्दन राओ। प्लीडिंग नॉट गिल्टी यूर उनर। मैंने बहुत सिंप्ली डीसी जी के आदेशों को फॉलो किया। वो काम मैंने ही तो मेरे अलावा किसी और से करवा लेंगे यह सोचकर मैंने ही कर दिया। विट्नेस इस एक्सक्यूज़ एक्स कोलेक्टर मिस्टर विजय कुमार। प्लीडिंग नॉट गिल्टी यूर उनर। जैसा दश्रच जी ने कहा मेरे पास कोई रिपोर्ट महीं है। रिपोर्ट्स को फेक बनाने के लिए मेरे लोगों ने कभी नहीं कहा सर। विशाखावानी का इस मामले में कोई दखल अंदाजी नहीं है। श्रीमदी विशाखावानी। प्लीड नॉट गिल्टी यूर उनर। मैंने इन में से किसी भी ऑफिसर्स को इंफ्लूएंस नहीं किया है। और इस बात का कोई सबूत भी नहीं है। बाप बेटा मिलकर अपने किये हुए गुनाहों को छुपाने के लिए। मुझ पर इल्जाम लगा रहे हैं। मैं पिछले चालीस साल से जनता के लिए लड़ रही हूं और जनता के लिए जी रही हूं। इस कलेक्टर ने जो जाल भिछाय है। उसमें फंसकर में अपना वक्त बरबाद नहीं करूंगी। इस कैम को बढ़ा हवा देने वाले डी सी जी को कड़ी से कड़ी सजा दी चाये। कोट से मेरी यही विंती है। कोट इस रिसेस्ट पर लांच। अगर इसे ही चलता रह तो न्याय हो चुका। कि अगर देख लिया ना कल वो केंद्र सरकार को गाली दे रहे थी और आज जाके उसी से मिल गई। यहां जरूरत की मुताबिक अलाइंस इस कैसे बदल जाते हैं। क्योंकि यहां सारी पाटी का एजंडा एक ही है। लगता है इन्हें अपने साथ मिलाकर दिल्ली पाटी गेम खिल रही है। इसे लिए एक्स्परिमेंटल कलेक्टर को रखा है। उनके चेसबोड का तू भी एक प्यादा है बस। यह सर। आपने न्यूस देखा। यह आई ज़स्ट हर्ड सर। तो आप जानते हैं कि किस रास्ते पर जाना है। अफ्कोर्स यह सर। ठीक है। कौन है सर। हो मिनिस्टर। अब आगे क्या होगा। क्या होगा। क्या होगा। कंफेशन करके प्यादे जेल में जाएंगे। और प्लेयर्स बाहर रहकर और एक नया गेम खेलेंगे। मिस्टर अभी राम, यह क्लोजिंग आर्ग्यूमेंट। यह रॉनर। यह केस एक व्यक्ति के बारे में या एक वर्क के बारे में या गंदगी में फसे तलूरू के बारे में नहीं है। यह नदी ही हम हैं और यह नदी ही व्यवस्था है। इस महीने नौ तारिक को हुआ वाइलेंस। किसी के भढ़काने पर तभी के तभी होने वाला वाइलन्स नहीं था कई सालों के लैंड सर्वेस, इंस्पेक्शन रिपोर्ट्स, हेल्थ रिकॉर्ड्स को फॉर्ज करते हुए इस खराबी पर उंगली उठाने वाले आफिसर्स को डराते हुए सामना करने वालों को खत्म करते हुए किसानों और मत्सिकारों के बीच श्रिमती विशाखावानी जी ने बनाय हुआ युद्ध वातावरन है वो डीटेल्स सारे सबूतों के साथ आपके सामने रखी है पर ये विचार उस सच के और इस जूट के बीच हो रहा युद्ध नहीं है सच के और न्याय के बीच हो रहा युद्ध है इस गंदी साजिश की वचा बनने वाले वो सारे गुनागार आज राज़की अताकत से बचने के लिए अपनी पार्टी को ऊपर की पार्टी से समझाते के लिए तयार कर रहे हैं वहां का समझाता यहाँ न्याय पर होने वाला अत्याचार है यूर आणर लोग लोक तंत्र का मतलब सिर्फ वोट का हक चिलाने का हक है बस इसी भ्रहम में पर बिना बंधे से तूटने वाली व्यवस्था ही उस लोग तंत्र की बुन्याद है ना जानते हुए अभी भी उस फ्यूडल व्यवस्था में ही जी रहे हैं जनता ही नहीं बगी सिविल सर्वंट्स और कोर्ट्स भी उन रूल्स के तले घुलाम की तरह ही जी रहे हैं सिर्फ उपोजिशन पार्टी इलेक्शन स्ट्राटीशी को सीक्रेटली सुनने के कारण अमेरिका में एक प्रेसिडेंट को ही हटा दिया गया है पर यहां उत्तर प्रदेश में एक लड़की पर रिपीटेडली अत्याचार करते हुए अपने फैमिली मेंबर्स को मारते हुए दो साल तक असेम्बली अटेंड किया एक एमेले ने यही है लोग तंत्र और फ्यूडल विवस्था के बीच का फर्क पुलीसी न्याय व्यवस्था बनकर एंकाउंटर कर रही है तो सारा देश ताली बजा रहा है न्याय व्यवस्था के लिए इससे बढ़ा कोई अपमान हो सकता है क्या मर्जी के मताबिक गुनहेगारों को बचाते हुए मर्जी से लोगों को सजा देने वाले विशाखावानी जैसे लोग ही कानून, न्याय और निर्नाय बन चुके है न्याय व्यवस्था अगर अभी नहीं जाग उठी तो फिर कब जगेगी बताईए जनता चुनने वाले लेजिसलेटर्स उस लेजिसलेशन को अमल में लाने वाले सिविल सवन्स न्याय की रक्षा करने वाली जुड़ी शिरी ये तीन घोड़े जब ठीक से काम करेंगे तभी वो लोकतंतर कहा जाएगा, सरकार कहा जाएगा रास्ता भटके होए उस लेजिसलेटिव घोड़े को आज सामने से सवाल पूछ रही है ये एक्जेकिटिव व्यवस्था या आए व्यवस्था भी अपने पैरों पर खड़े होकर उस खोड़े पर जब लगाम लगाएगा तब ही होगा यासली रिपॉब्लेक आपके इस वैसले में बस एक ही सवाल का जवाब ढूड़ना होगा यारोना तलुरों में जिस दिन से ये साजिश शुरू हुई उस दिन से 133 लोग सोसाइटी के मेंबर्स वरून हैंसन की तरह गायब हो चुके है सौसे बीज़ ज़्यादा किसानों ने आत्मात्या की है हजारों की तादाद में कंज्यूमस पीमारी के शिकार हुएं उनकी जान के लिए कौन जिम्मदार है तलुरों को जहरीला बनाने में आखिर किसका हाथ है जीवन देने वाला तेलुरू और कितनी जाने लेगा और इस नुकसान का जिम्मेदार आखिर कौन है लास्ट पर नॉट दे लीस्ट ये सारे स्कैम्स चालीस साल से सबसे ज्यादा फाइदा किसे हुआ ट्रक्रिती प्राण और समाज को एक समान रक्षा ना करने वाला निरने सच में इतने लोगों की जान लेने वाले असली हथ्यारों को सजा ना सुनाने वाला फैसला फैसला नहीं बल्कि वो सड़े हुए तैलुरू के पानी के समान है आयरेस्ट माइ केस योरोना आए सर्झ टेलरी प्रदुशन पर हेस्टार ने होना है आरुन हैंसन और अभी राम ने जो एविटेस सम्मिट किये हैं वो पूरी तरा से सच है ऐसा टर्मिनल का मानना है सब्सक्राइब के आदेश के मुताबिक पांच काउंटर तक ही नहीं बलकि नौ काउंटर तक ज़रूरत पड़ी तो आर्मी की साहता लेकर सभी तेलरू के बादों को मिटाने का आदेश दे रहे हैं प्रजा प्रतिनी दी और व्यपारी होने के नाते तेलरू से सबसे ज्यादा फाइदा उठाने वाली श्रिमती विशागा वानी को प्रतम आरूपी निर्धानित करते हुए उनके साथ साथ जेपुटी कोलेक्टर दशरत, एक्स कोलेक्टर विजे कुमार, फर्स्ट ओफिसर जनारदन राव, हेल्थ ओफिसर रंगनाथन, सेक्शन 299-300-304A-171E के तहर इंस सब को हथ्यारे निर्धानित करते हुए आज इवन कारावास की सजा सुनाई जाती है कोड का डिसिप्लेन तोडने के जुर में इन सभी को कस्टेडी में ले लिया जाए फैसला बदल दूगी, देख लेला हाँ डेर यू, वोट नॉनसेंस इस देस नर्सी मा, छोड़ो मुझे, छोड़ो मुझे नर्सी मा, क्या कर रहे हो तुम लोग, छोड़ो मुझे आइम सारी पापा, ये मेरी किरफतारी नहीं बिटा मेरी रिहाई है छोड़ मुझे, लेव मी अलोर तुझे क्या लगता है कि तुझ जीत गया, अरा कर रहूंगी तुझे एक हपते में इस फैसले को सुप्रीम कोट से बदल वाद होगी, देख लेना एक हपते के अंदर फैसला बदल जाएगा आइव एक फैसला बदल जाएगा माम चली हमार सार मैं नहीं आपका दुश्मन हो और नहीं आप मेरी दुश्मन हो आपके पिताजी और मेरे पिताजी को तोड़ने वाली विवस्था ही हमारी दुश्मन है यह जीत उस विवस्था पर है इसकी हगदार आप भी हो विशिंग यू वेल मैडम विवस्था इतनी आसानी से नहीं बदलेगी बिटा यह विवस्था कभी नहीं बदलेगी है यह हूँ व इतनी विवस्था विवस्त लुको, उस तरफ चलो, उस तरफ चलो, एक, कौन हो तुम लो, क्या कर रहे हो, एक, कौन हो तुम, एक, कौन हो तुम, अरे, रुक जाओ, पांध बादने आये थे, हां, हां, होलो, इसने भेजा तुम्हें, एक, किसने भेजा तुम्हें, एक, कौन नदी पर बांध बनाना चाहता है, बोलो, बांध कौन बांध ना चाहता है, किसान है, बादित है, उस नदी को छोड़तो ये कहकर धरना किया था न, और अब तुम लोगी, तुम लोगी उस नदी पर बांध बना रहे हो, हलो, एमेले यहां पर है, आतो, एमेले हो तो क्या हुआ, बोलो रहे, क्यों डर रहे हो, तुम लोग, हम ने ही बनाया है, इसमें गलत क्या है, तुमारी जाती के लोगों ने 40 साल कबजे में रखकर करोडो कमाया है, हम भी 40 साल फाइदा लेने के बाद नहीं की बात करेंगे, क्यों भाई, मेरी जाती, कौन सी जाती है? कौन सी जाती है क शर्म नहीं आती तुम्हे, किसे क्या बोल रहे, समझ में आ रहे है तुझे, आरहे तुम क 2015, भाने केना एगानाना के था आने कास काता है! बाबू, आप चाहिए बाबू, मैं यहां सब समाल लूँगा, कल सुबह होने से पहले एक भी बांध बाहन नहीं दिखेगा बाबू, आप चाहिए यहां से, जाहिए बाबू, बाबू, आप काध बाबू करने कर दो कर दो दो जाचा जाचा जी मुझे माफ कर देना पेटा में जाचा जाचा 経 cela जा है कि इसके Οर्ण से चे में हाचा अब तेलरू और समुद्र में भी पूरी तरह चान बीन करके हमारे कलेक्टर अभिराम जी की बोड़ी को लेकर आएंगे हमारे को लेकर आएंगे क्रश जासा सब फुद्रा क्या एसी आएंगे ऊएंगे और सक्याइ्वाया तरह आएंगे को लेकर नार्शा जुद्र आएंगे इते हैं छोड़ो मुझे, छोड़ो! नर्सी मा, क्या कर रहे हो तुम लोग? छोड़ो मुझे! मैं सारी पापा, ये मेरी किरफ्तारी नहीं बिटा. मेरी रियाई है. छोड़ो मुझे! लिव मियालोर! तुझे क्या लता है कि तुझ जीत गया? मैं अखरा कर रहांगी तुझे! एक हटे में इस फैसले को सुप्रीम कोड से बदल भादोंगी, देखे ना! एक हटे क्या अदर फैसला बदल जाएगा? आल विल चें दवर्लिक इन वीक! छोड़ो मुझे! छोड़ तो मुझे! छोड़ो मुझे! मैम, मैम! पर में ना ही आपका दुश्मन हों, और नहीं आप मेरी दुश्मन हो. आप के पिताजी और मेरे पिताजी को तोड़ने वाली व्यवस्था है हमारी दुश्मन है. ये जीत उस व्यवस्था पर है. इसकी हगतार आप भी हो. इसम vontÓ विशिंग रिंग ए व Fighterा. वेवस्था इतनी आसानी से नहीं बदलेगी पिटा यह वेवस्था कभी नहीं बदलेगी को अभिया कर दो कर दो कर दो अ हो 94 फों तरह चलो नहीं है? कौन हो तुम लोग? क्या कर रहे ओ? आह! कौन हो तुम? ऐज रुख्यो! अग्ग कर दो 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 कर झाल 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 झाल